जय श्री राधे कृष्णा साथियों, मैं भी कृष्णा gyansahara चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप? आपके अच्छे स्वास्थ्य और सुखद जीवन की मंगल कामना करती हूँ। आपके अपने इष्ट देवों को कोटि कोटि नमन करते हुए, बड़ों को प्रणाम करते हुए वीडियो प्रारंभ करते हैं। साथ ही बात कर लेते हैं अहोई अष्टमी की बात कर लेते हैं। संतान के उत्तम स्वास्थ्य के लिए, भविष्य के लिए, कामयाबी के लिए सबसे ज्यादा उत्तम व्रत की, यानी अहोई अष्टमी व्रत की। इस पर कुछ ज्योतिषीय उपाय ऐसे क्या करें कि हमारे बच्चे कामयाब हो जाए, हमारे बच्चों का भविष्य उज्जवल हो जाए, हमारे बच्चे निरोगी रहे, हमारे बच्चे दीर्घ आयु रहे, हमारे बच्चे सदैव हमारे कहे में रहे। आज की वीडियो में यही जानकारी लेकर मैं आपके बीच में, चलिए झटपट वीडियो प्रारंभ कर लेते हैं। मैं बात कर रही हूँ अहोई अष्टमी की, जो कि पांच नवंबर दिन रविवार को है। अहोई अष्टमी का व्रत जो माताएं रखती हैं अपने बच्चों की खुशहाली के लिए रखते हैं। आपके यहाँ बेटा हो या बेटी हो, किसी के लिए भी आप इस व्रत को रखते रहते हैं। कहा जाता है अहोई माता का व्रत रखने से अहोई माता बच्चों को दीर्घायु होने का वरदान देती हैं। बच्चों को के उज्जवल भविष्य के लिए माँ उनसे जैसी भी प्रार्थना करती है वो प्रार्थना जो है स्वीकार करती हैं और बच्चों को उसका फल प्राप्त होता है। अहोई अष्टमी के दिन कहा जाता है कि कुछ ज्योतिषीय उपाय अगर कर लिए जाते हैं पूजा के साथ साथ, और पूजा के ही उपाय कर लिए जाते हैं, यानी कि पूजा की सामग्री को कुछ अलग प्रकार से भगवान गणपति को चढ़ा जाता है, भगवान शिव को मना लिया जाता है, अहोई माता को मना लिया जाता है, तो बच्चे आपके कामयाब और खुशहाल हो जाते हैं। करना क्या चाहिए? अहोई अष्टमी के दिन आप निर्जला व्रत रखेंगी, जैसा भी आपके परिवार में होता है, तारों को जल देंगी, आपकी चंदा को जल देंगी, क्योंकि आपको पहले मैंने प्रीवियस वीडियो में क्या नहीं करना चाहिए वो भी सब बताया है, पूजन की विधि भी बताई है। आज सिर्फ ज्योतिषीय उपाय बताऊंगी कि बच्चों के लिए क्या करें। तो आपको भगवान शिव और अहोई माता को दूध का भोग लगाना चाहिए। दूध का भोग भगवान शिव को कैसे लगाएंगे कि भगवान शिव के मंदिर जाके शिवलिंग पर थोड़ा सा दूध अर्पित करने देना चाहिए। भगवान गणपति को ओम पार्वती नंदनाय नमः, ओम पार्वती नंदनाय नमः, ओम पार्वती नंदनाय नमः मंत्र का जाप करते हुए एक बेलपत्र यदि अर्पित किया जा, कर दिया जाता है तो भगवान गणपति आपके बच्चों को बुद्धि प्रदान करते हैं। सर्वप्रथम पूज्य पर भगवान गणपति, जिस बच्चे की बुद्धि का विकास ना हो रहा हो, जिस बच्चे की बुद्धि गलत राह पर जा रही हो, जिस बच्चे की पढ़ाई में कंसंट्रेशन ना लगता हो, यानी कि मति भ्रष्ट हो गई हो बिल्कुल, उसको गणपति भगवान की पूजा करनी चाहिए। बच्चे को दूर्वा घास प्रतिदिन गणपति भगवान को चढ़ानी चाहिए। आज का विशेष उपाय ये था कि आपको एक बेलपत्र भगवान गणपति को मंत्र बोलते हुए बच्चे के हाथ से चढ़वा देना चाहिए, घर के मंदिर में या सार्वजनिक तौर पर बने हुए मंदिर में। इसके साथ साथ आज अहोई अष्टमी पर माता को सिंदूर अर्पित करना चाहिए। आपको एक लाल चुन्नी लेनी है, उसके अंदर आठ बताशे और आठ मखाने रखने हैं। उसकी पोटली बनाकर गांठ बांधकर अपनी गोदी में रखकर कथा सुनिएगा।
कथा सुनने के पश्चात वो जो आपने अपनी गोदी में पोटली रखी है माता के चरणों में रख दीजिएगा। उसके बाद उस पोटली को उठाकर अगले दिन आप उसमें जो मखाने और बताशे हैं वो थोड़े थोड़े करके अपने बच्चे को खिलाना प्रारंभ कर दीजिए। आप ये देखेंगे कि आपके बच्चे की बुद्धि तीव्र हो जाएगी और जितनी भी आपके बच्चे की प्रॉब्लम्स है, फिजिकल प्रॉब्लम्स है, मेंटल प्रॉब्लम्स है, वो दूर होनी प्रारंभ हो जाएंगी। इसके साथ साथ आज के दिन आपको होली वाले दिन आपको बच्चे को दूध भात कहते हैं खिलाने का बहुत महत्व है। हालांकि बहुत जगह पूड़े बनते हैं, लेकिन आप थोड़े से दूध में थोड़े से चावल डाल के थोड़ा सा बना लीजिएगा और, अ, अ, होई माता को भोग लगाने के बाद अपने बच्चे को खिलाइएगा। स्वयं भी उसी चम्मच से खाइएगा, बच्चे आपका कहना मानने लगेंगे। ये कुछ, अ, इसके अलावा एक और, अ, बिल्कुल जबरदस्त वाला उपाय आपको बता देती हूँ कि जितने आपके घर में सदस्य, सदस्य मतलब आप हो गई, आपके हस्बैंड हो गए, आपके बच्चे हो गए, मतलब ये वाला सर्कल, ठीक है। जितने भी बच्चे हैं, चाहे आपके अनमैरिड हैं, मैरिड हैं, यहाँ रहते हैं, वहाँ रहते हैं, कहीं भी रहते हैं। सपोज आपके चार बच्चे हैं, दो आप हो गए छह, तो आपको एक कलावे में छह चांदी के मोती डालने हैं लाके। अगर आपके यहाँ ये नहीं पहना जाता तो छह सफेद पुष्प ले लेना, ठीक है। जितने मेंबर हैं, जितने बच्चे हैं, सबके नाम का एक एक पुष्प लेकर उसको गूंथ लेना, माला बना लेना। छह पुष्प की, पांच की, चार की, जितने आपके बच्चे हो उतने पुष्प की एक माला बना के अहोई माता को पहना देना। उसके बाद उस माला को उतारकर पूजा के बाद आप उनके श्री चरणों से लगाने के बाद, मस्तक से लगाने के बाद अपने बच्चे के गले में पहना देना। कहा जाता है ऐसा करने से बच्चों के ऊपर अहोई माता की विशेष कृपा बरसती है। जिनके संतान नहीं है, सफेद पुष्प के पौधे आप नर्सरी से खरीद लाना, जिनमें सफेद फूल आते हो, पूछ लेना उनसे सफेद फूल किसमें आते हैं, और उस पौधे में छोटे से में एक सफेद फूल खिलाओ तो फिर तो मैं क्या ही बोलूं कि बल्ले बल्ले हो जाएगी। वो सार्वजनिक तौर पर बने हुए मंदिर में लगा कर आइए, उसे सींचिए प्रतिदिन, शीघ्र संतान की प्राप्ति होगी। संतान प्राप्ति के लिए ये जो गले में पहनने वाला है मोती की माला, अगर आप बनाते हैं और अहोई माता को अर्पित करते हैं सात मोती की, और उनसे हाथ जोड़कर प्रार्थना करते हैं, अहोई माता मुझे भी, मेरी भी गोद भरे, मुझे भी संतान की प्राप्ति हो जाए, ऐसा कहकर अहोई माता को पहना दी जाती है। उस माला को संभाल कर अपने कपड़ों में पूरे एक साल रखा जाता है। बीच में ही आपके घर में शुभ सूचना आ जाती है। ऐसी धार्मिक मान्यता है और ये धार्मिक मान्यता बिल्कुल सटीक और जबरदस्त है, जो हंड्रेड परसेंट काम करती है। तो मैंने आपको सब चीज बताई है, संतान प्राप्ति के लिए भी उपाय बता दिया और संतान आपकी सन्मार्ग पर कैसे चले, खुशहाल कैसे हो, कामयाब कैसे हो, सब कुछ मैंने आपको बता दिया। तो इनमें से जो भी आपको अच्छा लगे, एक दो चार सब करना चाहो सब कर लेना, कुछ भेद नहीं है, कुछ आपका अलग से लगने वाला नहीं है, लेकिन आपको इसका रिजल्ट जरूर देखने के लिए मिलेगा, करके देख लीजिएगा। अहोई अष्टमी की ढेर सारी शुभकामनाएं। सदैव आपकी गोद भरी रहे, सदैव आपके बच्चे सन्मार्ग पर चले, आपका कहना माने, कामयाब हो, खुशहाल हो, तरक्की करें, उन्नति करें, दीर्घायु हो, ऐसी मेरी भी अहोई अष्टमी से प्रार्थना है। आज के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए। आशा करती हूँ वीडियो आपके लिए बहुत उपयोगी साबित होगी।
मिलती हूँ एक और जबरदस्त वीडियो के साथ, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना और अपने अपनों का ख्याल कीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, जितना चाहे अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में जय अहोई माता लिखना बिल्कुल मत भूलिए। ईश्वर आपकी मदद करे।